नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Aaj ka kisan पर एक नई वीडियो के साथ। और आज का जो वीडियो है वो हमारा लहसुन की फसल के ऊपर है कि हमने पहला स्प्रे कर लिया है और इसके बाद जो है हमारे लहसुन में हमको ज़मीनी डोज क्या देना है। तो जो भी किसान भाई चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में नोटिफिकेशन को ऑल पर कर दे ताकि चैनल से जुड़ी कोई भी जानकारी आपको तुरंत मिल सके। तो किसान भाइयों, पहला स्प्रे तो हमने कर लिया है, तो हमारे एक तरह से ऊपर के जो पत्तों का रोग तो है वो तो कंट्रोल हो गया है, लेकिन स्प्रे से उतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। उसके साथ आपको ज़मीनी डोज भी कुछ डालना पड़ेगा। तो किसान भाइयों, इसमें जो है हमको खाद जो है अब जो है हमारा अगर लहसुन 60 से 70 दिन की अवस्था में है तो आप जो है इसमें NPK 12-32-16 जो खाद होता है उसका प्रयोग कर सकते हैं। और खाद की मात्रा की बात कर लेता हूँ मैं, तो आपको 50 किलो प्रति एकड़ लेना है और उसके साथ जो है आपको बीघे के हिसाब से बता दूँ तो 25 किलो NPK 12-32-16 का प्रयोग करना है। और अब उसके साथ जो है ज़मीन में अभी क्या शिकायत हो रही तो उसका भी मैं बता देता हूँ। तो देखिए, स्प्रे तो हमने कर लिया है थ्रिप्स का, पहला स्प्रे इसमें कर लिया है थ्रिप्स का, और रिकवर भी हमारी लहसुन अच्छी हो चुकी है। लेकिन ज़मीनी डोज जो है हमको इसमें क्या देना है, तो ज़मीन के हिसाब से जो है मैंने बताया खाद आपको NPK 12-32 देना है। और उसके साथ जो है इसमें कीड़ा लग रहा है, देखिए जड़ में जो है इसमें कीड़ा भी लग रहा है, फंगस की शिकायत भी है, तो पौधा जो है कहीं कहीं हमारा पिलासपन भी आ रही है। और जड़ें जो है हमको देखनी है कहीं जड़ें हमारी ख़राब तो नहीं हो रही है लहसुन के पौधे की, तो वो भी हमको देखना है। तो मैंने जब अभी तो इसमें किसी प्रकार का कोई खाद नहीं डाला, लेकिन अब जो है इसमें मैं सभी प्रकार के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और इसमें जो है दवाई दूंगा। तो इसके लिए अगर ज़मीनी कीड़ा लग रहा है तो आपको इसके लिए एक इंसेक्टिसाइड लेना है, जो कि आप देख सकते हैं वीडियो में, क्लोरीपाइरीफास 50% इसी, ये किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं इंसेक्टिसाइड। और इसको जो है आपको पानी में चलाना है। आप चाहो तो 15 लीटर की केन जो रहती है उसमें आपको पानी में भी टपका सकते हो, और आप चाहो तो इसको जो है खाद के साथ भी मिला के छिड़क सकते हो। तो सावधानी ये रखनी है कि जब जैसे जैसे अगर खाद के साथ मिला के आप छिड़क रहे हो तो आपको जो है जैसे जैसे पानी लगा रहे हो उस प्रकार से आपको खाद के साथ इसको छिड़कना है। जैसे कि आप मेरे इस देख सकते हो कि यहाँ पे जो है NPK के साथ मैंने छिड़काव करके रख दिया है और इसको ढक के रखना है। इसके साथ मिला लिया है क्लोरीपाइरीफास को। आप चाहो तो इस प्रकार से भी कर सकते हो, आप चाहो तो पानी में भी इसको चला सकते हो। और उसके साथ जो है हमको एक फंगिसाइड लेना है, जो कि आप देख सकते हो थायोफेनाइट मिथाइल 70% WP। ये ज़मीनी फंगिसाइड है और ज़मीन की जो फंगस रहती है उसको अच्छे से ये कंट्रोल करता है। तो आप जो है इसका प्रयोग कर सकते हो। मैंने जो है बीघे के हिसाब की बात कर लेता हूँ मैं, तो मेरे एक बीघे की लहसुन है तो 25 किलो मैंने NPK 12-32-16 का प्रयोग किया है। और उसके साथ जो है मैंने थायोफेनाइट मिथाइल 70% WP लगभग 350 ग्राम के लगभग इसको मिलाया है। तो इसको मिलाया इसके साथ मिला के, और इसके साथ जो है हमको जो है 05234 NPK जो खाद आता है NPK, उसको लेना है और जब 60 से 70 दिन की अवस्था में होती है तब लेना है। और ये जो है मैंने लगभग 2 किलो लिया है छिड़काव के लिए, आप देख सकते हो 2 किलो का ये लिया है मैंने। और इसके साथ जो है एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी लेना है, जो कि आप देख सकते हो ये बायोविटा का है, मैंने पिछली वीडियो में बताया है। इसमें जो है 64 प्रकार के पोषक तत्व मौजूद रहते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो सल्फर, आयरन, मैग्नीशियम सभी प्रकार के इसमें पोषक तत्व मौजूद है। और ये जो रहता है लहसुन में बढ़िया रिजल्ट है इसका, मैंने बहुत 2-3 साल से मैं इसको डाल रहा हूँ तो इसका काफ़ी शानदार रिजल्ट है। और आप ज़रूरी नहीं कि बायोविटा का भी ले, आप चाहो तो और भी कंपनी का ले सकते हो। और इसके साथ जो है हमको एक माइकोराजा लेना है, ये देख सकते हो KMX नाम से आता है, आप चाहो तो किसी दूसरी कंपनी का भी ले सकते हो। आप इकोमैक्स भी आता है KMX JU company का, तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं जो डाल रहा हूँ आप वही डालो, लेकिन आपको इन चीज़ों का प्रयोग करना है माइकोराजा। और इन सभी चीज़ों को मिला के आपको खेत में छिड़क देना है और उसके साथ आपको पानी लगा देना है। तो आपके जो है ये लहसुन का रोग जो है, तो आपके जो है ये ज़मीनी डोज हो जाएगा, तो आपके लहसुन का कंद की साइज़ भी अच्छी बनेगी, क्योंकि उसके लिए जो है माइकोराजा और माइक्रोन्यूट्रिएंट दोनों मिल जाएंगे तो कंद की साइज़ को भी अच्छा बनाएंगे। जड़ों में जो है कीड़े का मारने का काम क्लोरीपाइरीफास कर देगी और फंगस को मारने का काम थायोफेनाइट मिथाइल कर देगी, जो कि रोको नाम से भी आती है। कंपनी की बात कर लेता हूँ मैं तो बायोस्टेडेट की रोको नाम से भी आती है। तो आप चाहो तो इन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हो और आपकी जो लहसुन है उसमें लगभग महीने 1.5 महीने का आपको अच्छा कंट्रोल मिल जाएगा, जिससे कि आपका कंद का साइज भी अच्छा बनेगा। और इसके बाद आपको कोई माइक्रोन्यूट्रिएंट किसी प्रकार का देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको जो है जब जो लहसुन रहेगी वो लगभग 85 दिन के ऊपर हो जाए तब आपको इसमें कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग करना पड़ेगा। और इसके साथ अगर आपको कंद की साइज़ बनाना है तो आपको इसमें लिहोसिन 25 से 30 ml और 15 लीटर की टंकी में, और उसके साथ जो है आपको लगभग 80 ग्राम 0-0-50 का स्प्रे में प्रयोग करना है, क्योंकि उसके बाद जो है कंद की साइज़, इससे जो है आपकी कंद की साइज़ भी अच्छी बनेगी। तो ज़मीनी जो है ये हमारा आखिरी डोज है, इसके बाद हम जो है सिर्फ कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग करेंगे एक बार। तो उम्मीद करता हूँ ये जो है थोड़ी जानकारी पसंद आई हो। अगर जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और इसका जो है एक शॉर्ट में मैं वीडियो डाल दूंगा सिंचाई के बाद, तो आप प्लीज़ वीडियो को जो है चैनल पे देख लेना। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।